हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप दवाइयों का नाम देखकर उसका यूज़ कैसे पता करें। अगर आप दवाइयों के बारे में जानना चाहते हैं, उसका नाम देखकर उसका यूज़ पता करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ये हमारी इस सीरीज़ की दूसरी वीडियो है। अगर आपने इसकी पहली वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको जाके डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे रखी है, आप वहां से देख सकते हैं। और अगर आपको दवाइयों में रुचि है और आप दवाइयों के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, क्योंकि हमारे चैनल पर कैरियर और दवाइयों से रिलेटेड वीडियोज़ आती रहती हैं। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फेनेक के बारे में, फेनेक सफिक्स के बारे में। तो जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो, पिछले वीडियो में बताया था कि अगर आपको किसी भी दवाई का नाम देख के उसका काम जानना है या उसका यूज़ पता करना है तो उसके लिए आपको उसका यूज़ जानने के लिए आपको उसका सफिक्स याद रखना होगा। सफिक्स क्या होता है? किसी भी चीज़ का जो पिछला नाम का पिछला हिस्सा होता है। जैसे कि आप तीन एग्जांपल देखो, ब्रोमोफेनेक, डिक्लोफेनेक एंड नेपाफेनेक। ये तीन दवाई के नाम में एक चीज़ आपको कॉमन दिख रही होगी लास्ट में, फेनेक फेनेक फेनेक। इसे हम सफिक्स बोलते हैं। ये हर medicine के लास्ट में होता है, हर medicine के salt name के लास्ट में होता है। अगर आपने इसको याद कर लिया और इसका यूज़ इसके इसका यूज़ भी याद कर लिया तो आपको हमेशा ही आप किसी भी दवाई का नाम पढ़ेंगे जिसमें फेनेक होगा तो आप जान जाएंगे इसका यूज़ क्या होता है। कि जैसे कि अगर आप फेनेक किसी भी दवाई के लास्ट में देखते हैं या फिर फेनेक्स आपको किसी भी दवाई के का लास्ट सफिक्स दिखता है तो उसको देखते ही आपको जान जाना है इसकी मेडिसिनल कैटेगरी जो है वो नेसिड्स है, non steroidal anti inflammatory drugs है। ये non steroidal anti inflammatory drugs वो ड्रग्स होती हैं जो आपकी पेन को कम करती हैं, मतलब कि दर्द को कम करती हैं। उसके साथ साथ अगर आपको एलर्जी की वजह से कोई इन्फ्लामेशन होता है उसको भी कम करती हैं, और उसके इन तीनों कंबाइंड इफेक्ट के साथ साथ ये आपका बॉडी टेम्परेचर मतलब कि बुखार को भी कम करती हैं। तो अगर आपको बुखार के साथ दर्द है और दर्द के साथ कोई एलर्जी भी है तो आप इस दवाइयों को ले सकते हैं और इन तीनों में से किसी भी दवाई को ले सकते हैं। और ये आइबुप्रोफेन से ज़्यादा ही अच्छी दवाई साबित होती है। ब्रोमोफेनेक, डिक्लोफेनेक, नेपाफेनेक, इन तीनों में से कोई भी दवाई आप ले सकते हैं। आपको अगर फीवर है, फीवर के साथ पेन भी है और पेन के साथ कोई एलर्जी भी है, देन आप नेसिड्स कैटेगरी की ड्रग्स ले सकते हैं। जिसमें कि अगर आप फेनिक का भी एग्जांपल लें तो अगर आपको आज के बाद किसी भी दवाई के लास्ट में फेनिक दिखता है तो आपको देख के जान जाना ये नेसिड कैटेगरी की ड्रग्स है। जितनी भी दवाइयों के बारे में बात करेंगे तो सबके लास्ट में केन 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 चीज़, केन वर्ड या केन सफिक्स सबका सेम होगा। जैसे कि अगर आप एग्जाम्पल देखें लीडोकेन, प्रीलोकेन, प्रोपेराकेन एंड जो बाकी जो दो, दो दवाइयाँ सब उन दोनों के भी लास्ट में जो सफिक्स वर्ड है वो केन है। तो ये चीज़ सफिक्स होती है। अगर आप किसी भी दवाई के लास्ट में अगर किसी भी दो तीन दवाई देखते हैं, अगर उनके लास्ट में सेम सफिक्स है, जैसे कि अगर आप किसी भी दवाई के लास्ट में देखते हैं केन लगा हुआ है तो उसको देखते ही आपको जान जाना है ये लोकल एनेस्थेटिक है। लोकल एनेस्थेटिक वो दवाइयाँ होती हैं जो कि ऑपरेशन या फिर कहीं बहुत ज़्यादा चोट लग जाती है या फिर टाँके लगाए जाते हैं तब दिया जाता है, जो कि सुन्न, अगर आप नॉर्मली जाने तो इसको सुन्न करना कहते हैं, सुन्न करने वाली दवाई होती है। और लोकल एनेस्थेटिक वो दवाइयाँ होती है कि जैसे जिस हिस्से का आपका ऑपरेशन हो रहा है, जहाँ पे आपको टाँके लगाए जा रहे हैं, वहाँ पर इसको अप्लाई किया जाता है ताकि वो एरिया आपका नम्ब हो जाए, सुन्न हो जाए, ताकि फिर आपका ऑपरेशन या फिर आपको जो टाँके लगने हैं या फिर आपका जो दर्द है वो काफ़ी हद तक कम हो जाए। तो अगर हम एग्जाम्पल की बात करें दवाइयों के तो बुपिवाकेन, लिडोकेन, पिवाकेन, प्रीलोकेन, प्रोपेराकेन, सबके लास्ट में केन केन है। तो अगर आप किसी, आपको इन चारों पांचों दवाइयों को छोड़ के भी किसी भी दवाई के लास्ट में केन सफिक्स दिखता है तो उसे आपको देख के जान जाना है कि यह दवाई लोकल एनेस्थेटिक है। लोकल एनेस्थेटिक का यूज़ होता है मेनली ये सुन्न या फिर नम करने के लिए यूज़ होती है और जिस जगह पे इसको लगाना होता है इसीलिए इसको लोकल एनेस्थेटिक बोलते हैं।
सफिक्स ई प्रजोल के बारे में।
तो ई प्रजोल जो है वो Medicine का सफिक्स है। अगर आप एग्जांपल की बात करें तो एग्जांपल में आप देख सकते हैं ईसोमीप्राजोल, ओमीप्राजोल एंड रेबीप्राजोल। आपको इन तीनों में एक कॉमन चीज़, एक कॉमन सफिक्स, एक लास्ट का हिस्सा जो है वो हर दवाई में कॉमन दिख रहा होगा, जो कि है ई प्रजोल। ई प्रजोल अगर किसी भी दवाई के लास्ट में दिखता है या फिर किसी भी Medicine का सफिक्स ई प्रजोल अगर आपको फ्यूचर में दिखता है, कभी भी आप दवाई खरीदते हैं तो आपको वो देखते ही जान जाना है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है वो। प्रोटॉन पंप इनहिबिटर वो चीज़ होती है जैसे कि अगर आपके पेट में जो मेम्ब्रेन्स होती है वहाँ से H प्लस रिलीज़ होता है, जिसकी वजह से अगर वो ज़्यादा बढ़ जाता है जिसकी वजह से आपकी पेट में एसिडिटी हो जाती है। यह बहुत, यह समस्या बहुत ही ज़्यादा खाली पेट रहने पे होती है और जो लोग फास्ट रखते हैं या फिर व्रत रखते हैं उनके केस में भी यह चीज़, यह समस्या सामने आती है। तो अगर आपके पेट में एसिडिटी हो जाती है, मतलब कि एसिडिटी होती क्यों है, एसिडिटी आपके पेट में जो मेम्ब्रेन होती है वहाँ से, वहाँ पे कुछ पंप्स होते हैं या फिर वोल्टेज गेटेड चैनल्स होते हैं, आयन्स के लिए, आयन रिलीज़ के लिए चैनल्स होते हैं। जैसे कि अगर आप रास्ता मान सकते हो एक तरीके से, तो उस रास्ते से जो है H प्लस रिलीज़ होता है और H प्लस एक ऐसा आयन है जिसके ज़्यादा बढ़ने के कारण आपके पेट में एसिडिटी हो जाती है। तो ये ओमीप्राजोल या फिर इस्मोप्राजोल एंड रेबीप्राजोल, ये ऐसी Medicine है, ये जाके आपकी उसी चैनल पर बाइंड हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपके पेट में जो है प्रोटॉन रिलीज़ कम हो जाता है या फिर बहुत बंद ही हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी जो एसिडिटी होती है वो कंट्रोल हो जाती है। इसी वजह से इस दवाई को जब भी आप लेते हैं तो आपको खाली पेट लेने के लिए सजेस्ट किया जाता है या फिर बोला जाता है। अगर आपकी इस दवाई का use के बारे में बात करें तो जैसे मैं बता चुका हूँ, इसका use acidity, acid reflux and ulcer के ट्रीटमेंट में होती है। अल्सर भी जब आपके पेट में ज़्यादा एसिडिटी हो जाती है तो घाव बन जाता है और वो एसिडिटी की वजह से ही बढ़ने लगता है।
एसिडिटी
तो अगर आज के बाद आपको कोई भी दवाई में ई प्रजोल सफिक्स दिखता है तो वह आपको देखते ही जान जाना है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है और प्रोटॉन पंप इनहिबिटर आपकी एसिडिटी को ट्रीट करने के लिए यूज़ होते हैं, अल्सर्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ होते हैं एंड एसिड रिफ्लक्स को भी ट्रीट करने के लिए यूज़ होते हैं। तो
जो मेडिसिनल सफिक्स है वो है प्रोफेन। अगर सफिक्स के बारे में आपको नहीं पता तो मैं पिछली तीन वीडियो में बता चुका हूँ। सफिक्स का मतलब होता है नाम का पिछला हिस्सा। अगर आप नहीं जानते हैं तो जैसे कि अगर आप एग्जांपल देखें प्रोफेन का, तो इसमें चार दवाइयाँ हैं जिनका नाम है फेनोप्रोफेन, फ्लर्बीप्रोफेन, आइबुप्रोफेन एंड कीटोप्रोफेन। सबके लास्ट में आपको एक कॉमन चीज़ दिख रही होगी, प्रोफेन, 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 प्रोफेन। जैसे फेनोप्रोफेन में प्रोफेन कॉमन है, फ्लर्बीप्रोफेन में प्रोफेन लगा हुआ है, आइबुप्रोफेन में प्रोफेन लगा हुआ है एंड कीटोप्रोफेन में प्रोफेन लगा हुआ है। तो ये जो प्रोफेन है या फिर नाम का पिछला हिस्सा है उसे आप सफिक्स बोल सकते हैं या फिर उसे सफिक्स ही बोला जाता है, ये कह सकते हैं आप। तो अगर आपको किसी भी Medicine का या फिर किसी भी दवाई का सफिक्स जो है कॉमन दिखता है, मतलब एक जैसा दिखता है या सेम ही दिखता है, तो उसको आपको जान जाना है कि ये सारी कैटेगरी, ये सारी Medicine है एक ही कैटेगरी की Medicine है ये और एक ही काम के लिए यूज़ होती हैं। बस इनकी जो अगर डोसेज में फ़र्क होगा, मतलब कि उनकी एमजी में जैसे क्वांटिटी में बस फ़र्क हो सकता है और थोड़े बहुत अलग चेंजेस कर दिए जा सकते हैं, बाकी ये सारी चीज़ें सेम कैटेगरी की होती हैं तो सेम ही चीज़ के लिए यूज़ होंगी। अब जैसे कि अगर आप प्रोफेन की बात करें तो ये नेसिड ड्रग्स है, मतलब एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स है, non steroidal anti inflammatory drugs है। और नॉन स्टेरॉइडल सब एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स वो ड्रग्स होती हैं जो एलर्जी के अगेंस्ट में यूज़ होती है, मतलब। और ये जो नेसिड्स है, non steroidal anti inflammatory drugs है, ये आपका तो पेन ठीक करती है और पेन के साथ साथ अगर आपका फीवर भी है उसे भी ठीक कर देगी, अगर एलर्जी भी है तो उसे भी ठीक कर देगी। तो ये कंबाइनली आपके फीवर, एलर्जी और पेन को ठीक करने के लिए अगर सिर्फ एक medicine चाहिए तो आप नेसिड कैटेगरी की ड्रग्स मतलब कि फेनोप्रोफेन, फ्लर्बिप्रोफेन, आइबुप्रोफेन, कीटोप्रोफेन में से कोई एक दवाई ले सकते हैं। तो अगर आपको कंबाइनली मतलब कि आपको बुखार भी है, शरीर में दर्द भी हो रहा है या फिर सर में दर्द हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स हैं या सारी चीज़ें, ऐसा कोई भी पेन है आपको तो और उसके साथ साथ अगर आपको फीवर भी है देन आप नेसिड कैटेगरी की प्रोफेन ड्रग्स ले सकते हो। प्रोफेन में ये चारों ड्रग्स हैं कि फेनोप्रोफेन, फ्लर्बिप्रोफेन, आइबुप्रोफेन एंड कीटोप्रोफेन। इन चार दवाइयों को छोड़ के भी अगर आपको किसी भी दवाई में प्रोफेन नाम दिखता है तो वो भी सेम कैटेगरी में भी आएंगी। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कोई क्वेरी रहती है medicine से रिलेटेड या फिर कैरियर से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.